कि नमस्कार साथियों Competition Community के इस Free Lecture Series में आपका फिर से स्वागत है जैसा कि आपको पता है कि हम टेट एक्जाम के लिए Free Series चला रहे हैं जिसमें हम महत्वपूर्ण विश्यों के महत्वपूर्ण टॉपिक के नोट्स आपको उप्रब्द करा रहे हैं पिछले लेक्चर में हमने वृद्धी और विकास के बारे में बात की थी कि बाल विकास और शिक्षा सास्त्र में वृद्धी और विकास का जो आपका विश्य है उसे कैसे पढ़ना है कैसे समझना है आज के lecture में हम देखते हैं पहले कि पुराने lectures में हमने किन-किन मुद्दों को देख लिया था जो हमने बाल विकास की बात की थी तो इसमें हमने देख लिया था कि सिक्षा की आधारनायम सिक्षा का मातु सिच्छा का कॉंसेट्ट क्या है उसका मातु क्या है उसके बाद हमने देख लिया था कि व्रिद्धी और विकास में क्या समानता हैं व्रिद्धी और विकास किस प्रकार एक दूसरे से अलग हैं साथे साथ हमने देखा था कि वह कौन-कौन से आयाम है जिसके अधार पर विका प्रोड अवस्था इन सभी अवस्थाओं का हमने इंट्रोड़क्शन एक परंभिक परिश्य देखा था आज हम आगे बढ़ेंगे आज हम देखेंगे कौन-कौन सी बाते हैं जिनको हमको समझना है और आगे देखते चलना है आज हम देखेंगे मुखिभिंदू आपके बाल विकास के सिद्धानट क्रिंसपध कौन-कौन से चैल conversion के साந्द सासं में बाल विकास को प्रभावित करने वाले कौन सी Omaha करके ऐसे कौन से factor है जो कि आपके Child development को effect करते हैं विकास के अवस्थाें विकास के कौन कौन से stage है स्टेज में हमने देखा था मूल रुप से अगर हम बात करें तो हम 600 अवस्था को हमने देखा था 700 अवस्था के बाद हमने बाली अवस्था को देखा था और बाले वस्था में हमने मुख के रुप से दो चीज़ों को देखा था एक प्रारंभिक बाले वस्था आपकी और दूसरी आपकी थी उत्तर बाले वस्था याने बाद की बाले वस्था दो भागों में हमने इनको बाटा था इसके बाद हम ने देखा था क्या आपकी किस और अवस्था एक जनेरल जो हमने टाइम-लाइन सेट की थी वो क्या थी वह भी आपलोG के याद होगा कमेंट्स में पता देंगे कि क्या क्या टैम-लाइन हमने इसके Ess Way तो हम क्या देखने वाले हैं जो विकास की विबिन अवस्थाएं हैं इस अवस्था जैसे की पहला बताया मैंने आपको 600 अवस्था दूसरी आपकी बाली अवस्था बाली अवस्था के बाद आपका क्या है किस ओर अवस्था इन सभी अवस्थाओं में हमारा विकास कैसे कैसे होता है तो हमारा विकास जो होता है वो क्या होता है आपका सारीरिक विकास होता है सारीरिक के बाद आपका संग्यानात्मक विकास होता है संग्यानात्मक के साथ साथ आपका समविगात्मक विकास होता है और आपका समाजिक विकास हो प्रॉवे हैं जिनके आधार पर आपको विकास को पढ़ना है तो इन सभी विकासों में चाहे शानिक रिक विकास की बात करें संग्यनात्मिक की बात करें समयकात्मक हम वाजबिह ले हम अवस्थाहँ में हम सालिक विकास हमारा विभिन अवस्थाओं में, 600 अवस्था में हमारा साइरिक विकास कैसा होता है, बाले अवस्था में और किस ओर अवस्था में, इन विभिन अवस्थाओं में हमारा साइरिक विकास कैसा होता है, इसको भी हम आज के लेक्चर में कवर करेंगे, आगे बढ़ते हैं, आग पांच वी से आठी तक के लिए लगपक लगपक समंधा समानता हैं उसमें कुछ-कुछ चीज़ें आपको उपर निचे दिखेंगी साथ ही इसमें देखें आप तो आपका इकाई एक और इकाई दो में भी कुछ चीज़ें सिमलर हैं जैसे कि आप देखेंगे इकाई एक में विकास की विपिन अवधानाय हैं गर्भ अवस्था सहस्व अवस्था प्रारंभिक उत्तर यह सभी अवस्थाएं आपको देखने को मिल रही हैं सेकंड पॉल रहा है आप स सब्सक्राइएं जो चीजें आयाती है वकस्था झ 상태 क्टुट्र镇क थ में आयाती है और संब्सक्राइब कशिशें यहां देखेंगे यह आपको संध्यात्मकष समयकात्मक्ष जिखेंगा न्यतिक विक शाप यहां पे दिखेंगा साथी साथ को यहां पर इन्वार्मेंट कौन कोन सी चीज़ें जो प्रभावित करती हैं तो यह संसकृतिक भूमी यहाँ आपको चीशंब सांस्कृतिक प्रिष्ट भूमी की रूप में दिखाई दे रही हैं, विक्तित्यों का विकास और सामाजी करण, यहां लिखा हुआ है, यहां फ़ी सांस्कृतिक प्रिष्ट भूमी लिखा हुआ है, मतलब यहां पर एक जनरल इंट्रोडक्षन परिष्ट की की बात की गई है यहां पर इसको detailing की बात की गई है चुकि हमारे पास इस फ्री लेक्टर स्रीज में आपको कम लेक्टर में बहुत सारी शीजर डिलिवर करनी है तो हम दूनों ही बातों को मिला कर देखते हो चलेंगे साथ में देखते हैं कि जो आपका बार विकास में छटव करने का अंतर है साथ में दिया है वंचित कमजोर जो प्रिष्ट भूमी के बच्चे हैं को कैसे सिखाना है सिखने सिखाने का अधार्बुत तरीके क्या है वो क्या है तो यह सारी बाते आप देखेंगे कि लगभभभभभभ़ कॉमन ही मिलती जूती है थोड़ा सा इस्तर क अंतर है प्रश्णों का अंतर है तो सबको अलग अलग ना पढ़ाते हुए जो भी टॉपिक आएंगे जो भी लेक्चर आएंगे उसमें मैं सारी चीजों को एक साथ समाहित करते चलूंगा ताकि आपको एक बार में चीज़ें क्रिश्टर क्लियर हो चलिए आगे बढ़ते आज हम जो आगे बात करने वाले हमने व्रिध्य विकास के बीच अंतर देख लिया था विभिन अवस्थाएं जो जीवन में होती हैं आपकी गर्भा अवस्था से लेकर कि आपके प्रोणा अवस्था तक साइश्जियों को देख लिया था आपके पार्टिक्रम के हिसाब स आपके लिबस धाउप से जो महत्यपुन चार वस्था हैं रिकॉल करिए कौन-कौन से चार वस्था था तीसरी चार रबस्था ने सबनाइंब करना है कि भई आपको इनहीं क्या करना है पढ़ाना है ून्हें शिक्षा दीन है उनके ज्यान में वर्धन करना है अब देखते हैं कि बाल विकास के कौन कौन से प्रमुख प्रिंस्पल है ऐसे कौन कौन से सिध्धान्त है कुछ मुख के सिध्धान्त है जिसे आपको जान लेना जरूरी है परिच्छा के दृष्टी से यह आपके लिए महत्वपूर्ण है जो मुख यह सिध्धान्त है कि सको लें यकर के बाल विकास को लें कर की तो पहला सिधान्त जो कहता है वह कहता है तो कि व्यक्ति के जन्म से लेकरके उसके प्रॉर्ण रइक हो चाये ुआ तेवा तर लगातार उस chuck क्या होते रहता है विकास उसका देवल्पमेंट हमको लगातार देखने को मिलता है लगातार उसके सद्रक्षण में उसके बौध्धी की इस्तर में उसके समझ देखांतों डिखाए दिता उसका नयत्रिक इस तरह अचानक बदल गया उसके इमोशन में बदलाव जिस आप से वह इमोशन होते थे उसके उसमें अचानक बदलाव दिखाए देने लगा तो यह बिल्कुल भी सही नहीं होगा तो क्या होता है विकास एक निरंतर प्रक्रिया है तो चाहे धीमी गती से हो लगातार होती रहती है तो यह प्रिंस्पल कहता है कि आपके जीवन में बालक के जीवन में निरंतर आपका विकास होता रहता है दूसरा प्रिंस्पल कहता है व्यक्तिक भिन्यता का सिद्धान थियोरी ऑफ इंडिविजूल डिफरेंस कहने का मतलब है कि आप ने अपने आ डिफ्रेंस कैसे दिखाए देंगे ओंडिविजुल डिफ्रेंस दिखाए देंगे एक सबढते हैं उनके बहुत फीक अलग होंगे व्यक्तिक जो इंडिविजुल्टी होगी हमारी वो अलग-अलग होगी दोनों बिल्कुल समान रूप से नहीं हो सकते दोनों इंसान ही हैं दोनों की उम्र समान है लेकिन फिर भी इंडिविजुल आइडिंट्री उसमें मिलेगी तो यह कहता है व्यक्तिक भिन् पदलब है रेक्टिफिकेशन हम बोलते हैं अपने जनरल लाइफ में रेक्टिफाई करना तो हिंदी सब थोड़ा सा क्लिस्ट आपको लगता है कि परिमारजिता का सिधानत क्या वाई किसे कहेंगे कि परिमारजिता क्या क्या लाती है तो इसको समझने के लिए आप सिंपल सा समझे कि हर बालक में जो बालक छोटे से बड़ा हो रहा है उसमें कुछ निश्चित सुधार करके कुछ एक्स्ट्रा प्रयास लगा करके कुछ एफर्ट्स लगा करके क्या किया जा सकता है उसकी विकास की गती को उसके डिवलप्मेंट के डियरेक्शन में क्या किया जा सकत तो उसे आप सारीडिक वैयाम करवा करके उसके पौश्टिक आहार में पुश्टिक्ता को बढ़ा करके अगर कोई बालक जो है बौधिक रूप से कुशाग्र नहीं है तो उसे आप अभ्यास द्वारा चरेंड करके या कोई बालक अगर होकी खेलने में ट्रेंड नहीं है तो उसे आप होकी की ट्रेंग दे करके उसे अभ्यास करवा करके क्या कर सकते हैं उसके विकास की गती को एक दिशा दे सकते हैं उसमें सुधार कर सकते हैं उसमें परिवर्तन कर सकते हैं अगला सिध्धान जो है वो कहता है कि direction of development मतलब कि दिशा का सिध्धान जो हम कहते हैं विकास की दिशा कहने से क्या अर्थ है मतलब direction of development कहने का मतलब है कि किसी भी बालक का विकास किसी विशेष दिशा में होता है अब वो दिशाएं कैसी होती है तो इसको मुख्य आप दो बिंदों पर समझ सकते हैं पहला और दूसरा पह अब दोनों विकास क्र में क्या अंतर यह क्या बूल रहा है मस्तका दो मुखी विकास क्रम अब इसे समझ जब भी बिरूना अवस्था से लेकर हम की सोरा वस्था तक देखेंगे खास करके विक्छर άवस्था में आपने बहुत सारी पिक्चर से देखी होलगी आपने इसमें हमक्या देखते हैं कि शीर वाला part वो आपका क्या होता है पहले विक्सित होता है उसके बाद आपका बाके नीचे का भागले विक्सित होता है बच्चा ज sitten बठ लेता है बच्चे का जब जनम होता है तो जन्म के समय भी coughing का रिद mirrors कर दो कि आपको आप के बच्चे का सरीर है तो उसके d Magic City अक विधास पहले होता है और नीचे के भाग कर विकास क्या होता बाद में होता है ठीक है विकास क्रम का कहने का मतलब है कि आपका विकास करम हमेशा ऐसा ओपर से नेचे की तरफ होगा, पहले आपके ओपरी हिस्से का विकास होगा, फिर निचले हिस्से का विकास होगा, इसे ही क्या कहते हैं, मस्तका धोमुखी विकास, क्या कहते हैं, दूसरा कॉंसेट कहता है समिप्ता विकास करम, अब यह क्या है दो वरस तक ऐसा लंबा बढ़ा उसके बाद वो क्या करने लगे ऐसा बढ़ने लगे ऐसा कभी होता है क्या बिल्कुल नहीं होता है आपके जो हाथ होते हैं पैर होते हैं यह एक रेशियो में साथ हैं जैसे आपके हाइट बढ़ती है वैसे वैसे इनकी विर्थ भी बढ़ती सार में होता है इसे ही क्या कहते है समिपित्ता विकास करम का सिद्धांत अग्रा प्रींसपल क्या कहता है कि एक ही करण विकल के थी इसलिए बता रहा है आपको कि कभी कभी प्रश्ण पूछ लेता है कि है तो सिद्धान्ट के नतरगत आएगा एक का सिधान्थ या कहता है कि आ bालक के, शरीर के खमता हो यह ने पितिक हो जो यह करने का मतलब है कि अगर अगर आपके षाथ करना आपके हात function क Пока kilo कन्दे करेंगे तो आपका उसका प्만सकर प्रिब्र का फील कर चलते हैं थे सजिए दूरों चीज़े एक साथ होती है मतलब यह सारे अंग जो हैं विक्सित हो रहे हैं कैसे हो रहे हैं एकी कृत रूप से एक रेशियो में विकास हो रहा है सबका तो यह क्या कहलाता है प्रिंसिपल ऑफ इंटिग्रेशन याने एकी करण का सिध्धांत अब दूसरा है आप कहता है यह थोड़ा बड़ा होगा तो एसा होगा थोड़ा बड़ा होगा अब यहां दहु रहे होंगे अप यहां पर अगर मैं इतने में बच्चे का विकास हो रहा है थोड़ा सा बढ़ रहा है इतना हो रहा है थोड़ा सा बढ़ रहा है इतना हो रहा है इतना हो रहा है क्या दिख रहा है आपको सर्कुलर सर्कुलर कहने का मतलब बच्चे की हाइट बढ़ने के साथ-साथ क्या हो रहा है बच् आपको सर्कुलर प्रोग्रेस आपको दिखाई देती है बच्चे के विकास में अच्छा ही सर्कुलर प्रोग्रेस होती कैसे है ऐसा नहीं होगा कि बच्चा इतना बड़ा है एदम से वह इतना बड़ा हो जाएगा एदम से वह इतना बड़ा हो जाएगा बच्चे के विकास क के बात किया होता है तॅना के साथ है उसका विकास हमको दिखाई देता है सेम वे चीज मानसिक विकास में भी दिखाई देती है कि परिक्रता के साथ साथ उसके पुराने मानसिक विचार और जो भी उसकी emotions होते हैं, समवेव होते हैं, उनकी पुष्टता के साथ साथ ही उनका development होता है तो इसे हम क्या कहते हैं, वर्तुला कार प्रकृती का principle कहेंगे अब देख लेते हैं, ऐसे कौन-कौन से, यहां जो factor मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि आपके विकास को या बच्चे के विकास को प्रभावित करते हैं, उसका एक जनरल इंट्रो है आईए देख लेते हैं, इसे कौन-कौन से कारक हैं, जो कि बाल विकास में महत्पूर्ण भुमिकादा करते हैं, या बाल विकास को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं इतना फास चलने के पिछे कारण है, यह है कि आपको अधिक साधिक चीजें जो आपके लेक्चर के पॉइंट और फ्यू से इंपॉर्टेंट है, वो आपको बता दी जाया, ताकि आपका अठ्छ सितंबर को जो एक्जाम होने वाला है, उसे आप अच्छी तरह से डिल कर प इन्हेरिटेंस, यह जो है कैसे प्रभावित करता है, इसका डेटेल, आगे लेक्चर में हम चर्चा करेंगे, दूसरा है आपका वातावरंड, किस वातावरंड में बालक रहता है, आस पास का उसका अन्वार्मेंट कैसा है, जिसमें उसका पालन पोश्टन हो रहा है, वो बच्चे के विकास में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, तीसरा है स्कूल, आप स्कूल के आपके एन्वारमेंट कैसा है, आप स्कूल में पढ़ रहे हैं, वो टीचर कैसे हैं, आप जिनके साथ पढ़ रहे हैं, वो कैसे हैं, साथ उस विद्याले का वातावरंड कैसा यह सारी बाते आपके विकास को प्रभावित करती हैं यह घर बलकों में और बालिकावों में जो विकास होता है दोनों विकास में बहुत मुद आंतर बनेंगे या आप परिक्षा हॉल में बैठेंगे देखिए सारी बाते जनरल हैं जो हमारे बाले काल में हमारे साथ घटित हुई है साती साथ आपका बच्चे के बाले काल में घटित हुई है आपके परोस में आपके परिवार में किसी बच्चे के बाले काल से ले करके किसोरा आवस्ता तक आने तक जो भी परिवर्टन उसके में दिखाईते रहे हमने कभी अब्जर्व नहीं किया लेकिन अगर पढ़ते पढ़ते आप उसको अब्जर्व करते हैं इमेजिन करते चलते हैं आप उन सारी बातों को याद करते चलते हैं तो आप आसानी से समझ जाएंगे कि ये सारी चीज़ें क्या हैं, सारी बातें क्या हैं और प्रिक्षा हॉल में आपको ऐसे ही recall करना है ताकि आपको चीज़ें आसानी से याद आ जायें इस exam में बहुत सारे प्रश्णों को आप केवल इस बात से हल कर सकते हैं कि आपके अनुभव क्या रहे हैं प्रवाईट करती है वह आपके क्या है निद्रा और विषराम स्लीप रेस्ट भीया आपके विकास में बच्चे के विकास में निद्राका या सोने का और विष्राम करने का बहुत ज्यादा महत्त होता है कहा जाता है कि एक व्यक्ति को एक समाने व्यक्ति को 6-8 गंटे और बच्चों को तो और आप देखेंगे अलग अलग बाल यवस्था में जब किसी घरें बच्चे होते हैं बहुत छोटे होते हैं अग्दम जब लगबग 3-4 महिने के होते हैं तो उनके सोने की अवधी काफी जादा होती है जैसे जैसे बड़े होते जाते उनके सोने के अवती कम होतीस चाहते लिवे अब पुन रोल है साथ आपका नुट्रिशन फूड पॉस्टिक भोजन किस तरह का आपने देखा भी होगा सरकार भी समय समय पर बच्चों के लिए बहुत सारी योजना लाती हैं कि जो बच्चे को पोशन का सिकार हो चुके हैं जिने पूरा पोशन नहीं प्राप्त हो पा रहा है उनके लिए भी बहुत सारी स्किम्स लाए जाती हैं तो एक बालक के विकास में क्योंकि बाल्य अवस्था में या कुछ और आवस्था में जो इसको पोशन मिलेगा उसी पोशन के आलहार पर उसका सरीर डेवलप होगा उसका दिमाग डेवलप होगा और सरीर और दिमाग प यह दो आगे देखते हैं कि ऐसी कौन कुन सी बाते हैं जो हमें इस लेक्चर में पढ़नी है अभी तक जितनी भी चीजे मैंने आपको बताएं अब यह कैसे मालूम पढ़ेगा कि आपने अच्छे से पढ़ा है या आपने अच्छे से उन बातों को समझ लिया है आये कुछ प्रश्ण हैं जिनको हल करते हैं जिनके अधार पर हम समझने की कोशिश करेंगे जो हमने पढ़ा देखा या समझा है वो हमें कितना समझ में आया है यहां पर वृद्धियम विकास से मतलब growth and development से related कुछ प्रश्ण मेंने लिये हैं ताकि आप समझ पाएं कि आपका पढ़ा हुआ आपको कितना याद है अब पहला प्रश्ण आपके सामने दिख रहा है कि मानो विकास क्या है यह मानो विकास blank दिया हुआ है तो आपको सभी को मालूम है जैसा कि मैंने बताया था कि विकास क्या है वो मात्रात्मक ने कहोकर क्या है गुडात्मक है तो इसका अंसर क्या होगा गुडात्मक एदम सरवर प्रश्ण है दूसरा प्रश्ण है कि विकास खाली स्थान से खाल से किदर की होता है सामाने से विशिष्ट की और जटिल से कठिन की हो विशिष्ट से सामाने की और या साधरन से आसान की और इसका भी क्या होगा सामाने से विकास की और, जटिल से कठीं दोनी लगबग एक ही सब्त है, विकास से सामाने हो नहीं सकता, क्योंकि जब विकास होता है, प्रारंवी का वस्था में हम क्या होते हैं, सामाने होते हैं, अगला प्रास अगला प्राश्ण देखते हैं, отिटी याने करती है याने follow करती है फिर से पढ़ रहाई प्रश्ण यह क्षानॸ रेसिकास कि विक्ति से दूसरे में भिल् небольш होती है किन्तог यहां एक खाले स्थान नमूने का अनुगमन गड़ती है गल्यां सामाने से दिया हुआ है एदम सामाने प्रश्ण है क्या होगा इसका अंसर लगाईए इसमें दिया हुआ है अव्यवस्थित अप्रत्याशित क्रम बद्ध अव्यवस्थित एड़ी से चोटी सीथा सा प्रश्ण देखेंगे विकास की गती एक दूसरे से भिन्य तो होगी लेकिन अव्यवस्थित होगी क्या नहीं होगी अप्रत्याशित होगी क्या अभी थोड़े देर पहले मैंने बताया कि अप्रत्याशित नहीं होती है क्या होती है क्रम बद्ध होती है विकास कब से सुरू होता है development कब से स्टार्ट होता है मैंने बताया था जब आपके आधा अगलत development के स्टेज इस मताया थे बच्चों की विकास के यहां दिया हुआ है उत्तर बाले अवस्था से कौन पूर अवस्था अवस्था ने तो ये उत्तर और पुर अवस्था से सह से पूर gör अवस्था से जा अगला प्रशन देखते हैं नेम लिकित में से कौन विकास के व्यापक आयामों की सही पैचान करता है इसको एंग्लिश मोलता हूं कि जो भी नीचे पॉिंट दिए गए हैं इन में से कौन सा डिवलोप मेंट के कि डामिनशन मुल्टिपल डामinizi या ब्रॉट były ब्रॉट डामाइशन की सही तरीके करता है सही तरीके करता है तो ह doubt तो यह सिक्वेंस है जो कि आपकी शिलेबस में भी दिया हो गय को याद Öz bạn घृतित्व आध्यात्मिक समाजिक साफ्यक साहिए है क्या आई यह डामेंशन सही है क्या आपके development के सारी रीक संग्यानात्मक सामाजीक और समवे आत्मक समवे आत्मक बहुत दीध आध्यात्मीक अंसर आपका स्चार्च परखें समवे जो है यह आपके विकास व्यापक आयमू की सही पैचान करते हैं फिर बार मुख्फी बिंदू को इसको याद रखेंगा बहुत प्रश्ण पूछा जाता है इस चीज को ले करके अगला प्रश्ण है सरीर के आकार में विद्धी होती है क्योंकि इँ है भई शिद्धर से है आपके सरीर के आकार्ण में यआ साइज आपके बॉडी के साइज में वृद्ध क्यों होंगी संग्यानात्मक कर से करण नहीं होगी नैतिशी विकार्ण होगो क्या कि अब याद रखे क builder यानने की ग्रोथी की बात कर रहा है तो बच्चे की रिद्धी-मुक्ता संबंदित होती है कि सह सब्ल formulas being करते हैं समाजी विकास से हैं तोसके विकास सब कर रहे हैं विकास है और केवल घ्रोफ की बात कर रहा है तो घ्रोस हम replacing होती है वह मनें बताया था आपको कि कौनित्यटिक होटी है तो कौनित्यटिव क्वालिटेटिव नहीं होती है तो क्वांटेटिव मतलब जिसे मापा जा सके हो क्या है आपका सारी विकास है ठीक है क्लियर है अगला प्रश्ण है नेम लिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है बुद्धियम विकास दो अलग-अलग आयाम है भी ऑप्शन कहता है विद्धिय जीवन करेतन चलती रहती है व्रिधि विकासकी प्रक्रिया का हा एक भाग मैंने बताया था ऐपको कि ग्रोथ जो है वव्रिधि विकास का इथा के अंतरगत किया यह development के अंतरगत आपकी क्या होती है ग्रोध होती है विकास का एक भाग है वृद्धी वृद्धी का भाग दBO रहता है तो क्या गलत होगा विद्धी मईν 맞는 दो अलग नहीं है यह व्रद्धी जो है वह विकास का यह पार्थ है अगला प्रश्ण देखते हैं विकास में व्रिद्धी से तात परे हैं अब यह थोड़ा सा कंफुजन व्राइब प्रश्ण वीकास वीध्धी दोऊंड डाल दिया मतलब development और क्या दिया है growth तो क्या बोल रहा है विकास में व्रिद्धी मतलब development विकास के growth से क्या तात पर है क्या समझते हैं आप ज्यान में वृध्धियू को विकास कहा जाएगा समवेग में वृध्धियू को विकास कहा जाएगा वजन में वृध्धियू को विकास कहा जाएगा या आकार सोच समझ और कोशल तीनों में चारों में जब वृध्धियू होगी तो इसे आप वि सब्सक्राइब को दूह वરिधि और विकास और गोथ और डिवलाप्ल्मेंट दोनों के प्रिंसपल से संब्ड़त नहीं है निरन्तरा के सिद्धान्त भाई आपके विकास को सिद्धान्त है वरंगी करन। कहीं बीवर करन्ठ जो है वब आपका वृद्धी और विकास सिधानतों सम्मंदित नहीं है तो आपका अंसर क्या होगा भी यह कुछ प्रश्ण से जिसके आधार पर मैंने आपको बताया कि कैसे प्रिंसिपल्स होंगे और उसे रिलेटेट प्रश्ण कैसे होंगे और उन्हें आपको कैसे हल करना है चलिए आगे बढ़ते हैं कि आगे कौन-कौन से मुख्य बाते हमें देखनी हैं आज की लेक्चर में विकास की विभिन अवस्थाओं में भी हम देखने वाले हैं कि आज कीकanor करने काकूंसा विकास आपका सारी इक फियकल डेवलब्मेंट कैसे होता है इसके पहले हम अपनी मां से प्यार मां को समझता है उसके अंदर अप्रेम की भावना होती है उसके अंदर कुषी की भावना होती है ऐसे कुछ वावना की और वावाज और अन्य औरतों की आवाज में आसानी से अंतर कर लेता है, उन्हें समझ लेता है, पैचान लेता है, वो इस समय पर रोना जानता है, किसी बीशिश के लिए, जब उसे कुछ आवशकता मैसुस होती है, तो क्या करता है, रोता है, रो करके बताना चाहता है, कि मुझे भूग लगी है, मुझे प्यास लगी है, वो साथी साथ क्या करता है, प्रेम करता है, साथी साथ क्या होता है, उसके अंदर क्रोध उत्पन होता है, ऐसी मुख्य मुख्य बाते होती है, जो कि आप कुसी बालक को अबसर्व करेंगे, तो आपको दिखाए देगा कि बालक जो है, कि खेलेगा उसकासाद बाते करेगा जैसा कि हम उससे बात करते हैं वह उस तरह की बाते का करता है वह आपका अनुकरन करता है है अनुकरन कर लेकार की पुंड्रा वित्ति कहलें पर आप जैसे उसे ऐसे हैं वैसा वह पला बसे को घ्चने का ढार मैं थ्यू textured सबसे पहले हम बात करेंगे उसकी लंबाई की लंबाई के समय किसी भी बालक की या बालिका की जो ऑसत लंबाई होती है वह बालक कितनी होगी 59.5 लगबक 64.5 लगबक लगबक इंका 50 cm होती है लेकिन 6 वर्स तक आते आते उसकी लंबाई बालग की लंबाई लगबक 180 cm और बालिका की 107 cm के आस पस दिखायबी से था और इस समय साथ की लेकर 5 से 6 वर्स की आयों तक उसकी लंबाई में बड़ी तेजी से विर्द्धी होती है यहां पर आपका जो विर्द्धी है वो काभी फॉर्व लालंख विकास होता है टम शाज होता है पुंडला वृती की प्रेवर्यत्य है साथी Просто होती है वो इसी समय पर विख्शित होती है घ् kr mattress तीन माह में हाइट बढ़के आपकी 62 हो जाती है छह माह में इतनी हो जाती है नो माह में 69.5 यह हमको उतना याद नहीं रखना है कि लंबाई किस प्रकार से हमको बढ़ती हुई देखने को मिलती है दूसरी बात करते हैं वजन की तो वजन भी हम देखें कि जन में के समय एक ब उसकी जो वेट है लगभक तीन कुना के आसपास बढ़ जाता है एक बालिका का वेट जो है 9.6 kg हो गया लगभक दो वर्स में तीन कुना बढ़ गया उसके इस अवस्था में जैसा कि मैंने आपको बताया कि भार और लंबाई काफी तीवरे गती से बढ़ने को हमको बढ़ होता है अपेच्छा कृत क्या होता है थोड़ा बढ़ा होता है लगभक उसके 350 के ग्राम के आसपास जो सजर्म के समय जोए एक बालक के मस्थिस्खा भार होता है आपका जो consider आवस्था होती है और वहां से लेकर के आपका लगभक 6 kg क्लोग आसपास तक 6 वर्स की आयोट त के बात आती है आपकी हड्डियं बोंस कैसे बढ़ती हुती है असْपास हड्डियां है सैसों अवस्था में आप के पाई जाती है बालक के विकास के पाईगा देखें तो 207 हड् exercico होती है देखिने हड्यां क्या होती है उतनी सुद्रून नहीं होती इसी को अस्थी सुद्री करण या अस्थी करण कहा जाता है जब दीरे दीरे बच्चे के अंदर जो बोन्स होती है वो स्ट्रॉंग होती जाती है मजबूत होती चल जाती है अब बाद करेंगे अगर टित की तो इस समय मतलब 600 अवस्था में आप देखेंगे कि लगबग एक चल जाती है तो यह सारी की विकास से फेक्च्चुल कोईश्चन बहुत ही कम देखनों को मिलता है एक जनरल मुटा मुटा मुटी याल रखेंगे कि इस तरह का डेवलोप्मेंट इस तरह के प्रस्ण आएंगे तो आप एक जनरल अपनी इंटेलिजेंस की अधार पर अपने 600 और सि्ख्षा संबंद कि 600 अवस्था में सिक्षा देना क्यों मत्यपूर्ण हो और किस तरह की सिख्षा हम बच्चों को तो उनके में अच्छी आदतों का निर्माड करना चाहिए इस अवस्ता में यहीं आदतों को सीखते हैं अबजर्व करते हैं अपने माता-पिदा को देखते हैं उनसे सीखते हैं अपने पर उसके परिवार के बाकी इन्वार्मेंट से निम्से निमान उनके अंदर कर सकते हैं detto एक उचित वहार करने सब्सक्राइब तो यह अवस्था जो कर जाती है कि इस अवस्था में उसके अंदर आप एक सकते हैं उसकी ज़ो मूल्प्रवृत्यां है प्रोसाहन कर सकते हैं कि और किस त्रीक चित्रों कहानियों द्वारा अगर आप इस एज में बच्चा क्योंकि अब्जर्व कर रहा है सीख रहा है समझ रहा है उसे चित्र और कहानी के माध्यम से आप समझाएं बताएं तो क्या कर सकता है वो सिक्षा को अच्छे तरह कर सकता है अपने विकास को एक अच्छे दिशा में लिया सकता है आप उसे व और तमान में कुछ teaching habits develop हो रहे हैं जहां बच्चों को विभी ने खेल के माद्यम से ने ने चाज़े सिखाने का प्रयास किया जा रहा है तो खेल के माद्यम से भी आप बक्षों को यहां पर बैतर सिक्षा दे सकते हैं क्रिया अधारित सिक्षा करने का मतलब है activity based education आप जैसा क लिए खेल के माध्यम से उनका विकास कर सकते हैं जिग्यासा संतुष्टी करना मतलब curiosity को सांत करना बच्चे में बहुत जिग्यासू होते हैं उनके अंदर तरह तरह के प्रश्ण होते हैं जिग्यासा होती है तो यहां पर उनको डाटना नहीं है चुप रहा हो तो मैं का विट्प होती है को सबाल होती है उनका जो उनको जवाब दीया जाएगा उसको सच मान लेती है और अधार पर अपने जीवन का करते हैं आगे उनिया रणनाओं को ले कर चलते हैं जब कि आइन्वारमेंट बच्चे के हासपास का अवारमेंट उपना चाहते हैं न Himalayas son If the ऑन देना साथ है अच्छा स्प्राओंड देना चाहते है अच्छा पारिवारिग वाता见 देना चाहते हैं पर तो यहां तो आज की lecture में हम यहीं तरह रखेंगे आगे की सारी बाते हम अगले lecture में देखेंगे आप से मेरा विशय सनुगरा है कि ऐसा कोई topic हो इस विशय से संबंदित जिसे आप special group से पढ़ना चाहें तो आप मुझे comment box में comment करके बता सकते हैं कि अगला lecture या एक-दो lecture के बाद आप किस विशय को special group से पढ़ना चाहते हैं अगर संबंद हुआ तो इस series में मैं उस topic को या उस lecture को लेने का पूरा प्यास करूंगा धन्यवाद